नमस्कार, Prabhasakshi के खास कार्यक्रम Chai Par Sameeksha में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंकित सिंह और हमेशा की तरह इस कार्यक्रम में मौजूद हैं Prabhasakshi के संपादक नीरज कुमार दुबे जी। सर, आपका बहुत स्वागत है।
धन्यवाद अंकित जी।
और देश पूरी तरीके से राममय है और कल अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा होनी है। आ, कई लोग, गणमान्य लोग वहां पहुंच रहे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी वहां जा रहे हैं। कुल मिलाकर देखें तो पूरा देश भक्ति में एक तरीके से लीन है, लेकिन राजनीति भी खूब हो रही है।
जी।
दावा किया जा रहा है कि बीजेपी और आरएसएस का इसे इवेंट बना दिया गया है, चुनावी फायदे लेने की कोशिश की जा रही है। अगर देखा जाए तो आपके अधीर रंजन चौधरी ने कह दिया कि मोदी राम अवतार बनने की कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो कुछ विपक्षी दलों ने सीधे मना कर दिया कि वो नहीं जाएंगे, कुछ ने इनडायरेक्ट वे में अस्वीकार करते हुए कहा कि हम बाद में जाएंगे। तो आप पूरे के पूरे मामले को कैसे देखते हैं?
देखिए, राम नाम ऐसा है जिसको इस समय हर कोई भज रहा है।
हम्म।
कोई भक्ति में लीन होकर भज रहा है तो कोई राजनीतिक निशाना साधने के लिए राम का नाम इस्तेमाल कर रहा है।
हम्म।
आपने कई सारे बयानों का जिक्र भी किया और हम देखेंगे कि जो बीजेपी या उसके सहयोगी दल हैं वो सारे के सारे एक सुर में बोल रहे हैं, प्राण प्रतिष्ठा समारोह में जाने की तैयारी कर रहे हैं। वहीं अगर हम कांग्रेस की बात कर लें या इंडिया गठबंधन दल की बात कर लें तो वहाँ पर सभी का ये कहना है कि एक तो ये जैसा आपने कहा कि बीजेपी और आरएसएस का इवेंट है तो हम उसमें नहीं आ सकते।
हम्म।
कुछ का कहना है कि आ, मैं जब मंदिर पूर्ण बन जाएगा तब वहाँ पर जाऊँगा। एक नेता ने कहा कि मुझे अकेले ही आने को कहा गया लेकिन मैं बाद में जाऊँगा अपने माता पिता को।
एक चीज यहाँ पे सर उठ, सवाल उठता है, लालू यादव और कांग्रेस की ओर से देखा जाए तो सीधे कह दिया है कि हम नहीं जाएंगे, लेकिन केजरीवाल हो, sharad pawar हो, akhilesh yadav हो, इन लोगों ने कहा कि हम जाएंगे, हम जरूर जाएंगे, हमारी आस्था है, लेकिन हम 22 को नहीं उसके बाद जाएंगे।
जी। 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 जी, इनकी इनकी देखिए देखिए अंतर यह है कि जो अगर हम देखें दोनों के जो पार्टियों के वोटर हैं या इन पार्टियों की जो नीतियां हैं या जो सिद्धांत हैं उनमें बड़ा मूलभूत अंतर है।
तो दोनों में कितना अंतर आ रहा है? हम्म। हम्म।
अब आप देखिए कि महाराष्ट्र की राजनीति में जो हिंदुत्व है वो काफ़ी प्रभावशाली चीज़ है वहाँ पर, और ख़ास तौर पर इस समय की जो सरकार है और जिस तरीके से एक वहाँ पर हिंदूवादी व्यक्ति मुख्यमंत्री बना हुआ है और जिस तरह से वो कहते हैं कि हम बाला साहब की प्रेरणा से आगे बढ़ते हुए हिंदुत्व की जो उनकी राजनीति उसको आगे बढ़ा रहे हैं, ऐसे में वहाँ पर किसी और नेता के लिए ये कहना कि साफ कह देना कि मैं मंदिर में नहीं जाऊँगा या निमंत्रण को ठुकरा देना, वो आत्मघाती साबित होगा।
हम्म। प्रभावशाली रहा। हम्म। हम्म।
तो इसलिए sharad pawar कह रहे हैं कि जब मंदिर पूर्ण बन जाएगा तब मैं जाऊँगा।
हम्म।
हम आपने arvind kejriwal की बात की तो arvind kejriwal जी भी सॉफ्ट हिंदुत्व की राह पर चलते हैं। आपने देखा कि वो जब विधानसभा चुनाव था तो हनुमान चालीसा का पाठ करते थे अपनी सभाओं में। अभी भी उन्होंने सुंदरकांड का करवा कर पूरी दिल्ली में करवा दिया, हर मंगलवार को कह रहे हैं करवाएंगे वो।
करवा ही दिया ना पूरे दिल्ली में।
और वो तो यहाँ तक मांग कर चुके हैं गुजरात विधानसभा चुनाव के दौरान कि जो नोट हैं उसमें माता लक्ष्मी जी और भगवान गणेश जी की तस्वीर होनी चाहिए जिससे अर्थव्यवस्था सुधर जाएगी।
हम्म। लेकिन ये ये वही केजरीवाल है जो मंदिर की जगह अस्पताल और स्कूल बनाने की वकालत की थी।
जी बिल्कुल। तो अब ये देखिए समय के साथ साथ सभी का और ख़ास तौर पे माहौल देखकर जन भावनाएं जो है ना उसको राजनेता को उसकी कदर करनी ही पड़ती है।
हम्म।
जनता की भावना क्या है, आपने बात करी कि पूरा देश राममय हो चुका है और वैसे तो राम रोम रोम में है, लेकिन इस समय जो पूरा देश है राममय नजर आ रहा है, देश ही नहीं विदेशों में भी राम नाम की गूंज है।
हम्म बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये जो भावनाओं का जो ज्वार है इसकी कोई भी राजनीति की अनदेखी नहीं कर सकता। और आपके मन में कुछ भी हो लेकिन आपको सामने यही बोलना पड़ेगा कि मैं आज नहीं तो कल जाऊंगा, कल नहीं तो परसों जाऊंगा, क्योंकि आप नाराज नहीं कर सकते जनता को। और वो भी तब जबकि लोकसभा चुनाव बिल्कुल दहलीज पर आ गए हैं।
हम्म।
तो ये दिखाता है कि जो arvind kejriwal हैं वो उन्होंने कहा जैसा कि जब मैं अपने माता पिता को भी लेके जाना है तो मैं बाद में जाऊंगा क्योंकि मुझे अभी अकेले आने को कहा गया था। तो उन्होंने भी ये एक बैलेंस करने का
और भावनात्मक भी खेल दिया कि नहीं माता पिता के साथ जाऊंगा।
जी माता पिता के साथ जाऊंगा और ठुकराया नहीं है उन्होंने।
हम्म akhilesh yadav ने भी पहले वो कुछ भी बोलते हो लेकिन बाद में उन्होंने पत्र लिखकर कहा कि मैं परिवार के साथ आना चाहता हूँ।
जैसा कि जी, और पत्र भी कब लिखा, जबकि विश्व हिंदू परिषद ने वो पर्ची जारी कर दी कोरियर की कि आपको ये कोरियर भेजा गया।
हम्म।
उन्होंने उससे पहले कहा था कि मैं जानता नहीं हूँ कौन मुझे निमंत्रण देने वाले वाले थे।
बिल्कुल। हम्म।
फिर उन्होंने कहा मुझे पता नहीं किससे भेजा गया है, मुझे वो पर्ची जारी करें, तो पर्ची जारी कर दी। उसके बाद उनका बयान आया। तो कुल मिलाकर एक चीज़ स्पष्ट है कि जो जनभावनाएं हैं उसकी बेकदरी कोई नहीं कर सकता। और आज की तारीख में जो वो जमाना गया जब राम भक्तों पर गोली चला दी जाती थी या राम मंदिर आंदोलन से जुड़े लोगों को आप राजनीतिक छुआछूत की भावना से उनके साथ नहीं खड़े होते थे।
हम्म।
आज देखिए कि वो लोग जिन्होंने कि आंदोलन की आलोचना की थी, आज वो राम भक्तों के आंदोलन को सही ठहरा रहे हैं और ये बात मान रहे हैं कि क्यों उन्होंने उस समय उनका साथ नहीं दिया।
बिल्कुल।
आपने बात करी कि बीजेपी और आरएसएस का इवेंट बना दिया गया, ऐसा कांग्रेस ने कहा। तो बीजेपी आरएसएस का इवेंट नहीं है, ये श्री राम मंदिर तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट का आयोजन है, उस ट्रस्ट में जरूर भागीदारी है बीजेपी और आरएसएस के लोगों की। ये जो ट्रस्ट है इसका गठन जो सरकार ने तब किया था जबकि सुप्रीम कोर्ट ने दिशा निर्देश दिए थे, तो सब कुछ नियमों के मुताबिक हुआ है।
हम्म। बिल्कुल।
और हमने जैसा पहले भी कहा था एक बार कि कांग्रेस को या अन्य दलों को किसी ने रोका नहीं था कि इस आयोजन में वो हाथ नहीं बटा सकते, हर कोई बटा सकता है, कोई ना कोई योगदान सभी कर सकते हैं। और आप देखिए कि समस्त भारतीय कोई ना कोई योगदान कर रहे हैं, अपने घर बैठे ही योगदान कर रहे हैं, लेकिन जरूर कर रहे हैं योगदान को।
हम्म।
तो बीजेपी आरएसएस का इवेंट नहीं है, इतनी बड़ी जन भागीदारी अगर है और आप तब भी उसको बीजेपी आरएसएस का इवेंट कह रहे हैं, तो फिर आपको ये भी मान लेना चाहिए कि सारा जो देश है वो बीजेपी आरएसएस का ही है, क्योंकि आप देखिए कि कितनी बड़ी जन भागीदारी है वहाँ पर।
बिल्कुल।
और ये जो बीजेपी आरएसएस का इवेंट बता रहे हैं तो उनको ये भी समझना होगा कि बीजेपी और आरएसएस के लोगों ने ही गोली भी खाई है, बीजेपी और आरएसएस के लोग ही इसके लिए तमाम मुकदमे झेलते रहे वर्षों तक, बीजेपी और आरएसएस के लोगों ने ही इसके लिए लंबी राजनीतिक लड़ाई लड़ी है।
बिल्कुल। हम्म।
और अगर हम देखें आज़ाद भारत में ये एक ऐसा आंदोलन रहा है जो कि जिसका परिणाम निकला।
बिल्कुल।
और और ये आंदोलन जो था ये ठीक है कि इसके लिए सड़कों पर लड़ाई लड़ी गई, लेकिन न्याय हमारे को सुप्रीम कोर्ट ने दिया और जो लोकतंत्र का रास्ता था इस आंदोलन ने लोकतंत्र के रास्ते चलकर जीत हासिल की और वो जीत हमारी न्यायपालिका की जीत थी, एक हमारे जो लोगों ने संघर्ष किया सड़कों पर उसकी जीत थी और राम भक्तों की जीत थी।
हम्म। हम्म।
और आप देखिए कि ये जो मंदिर बन रहा है ना, इसको आप आप कोई छोटी मोटी चीज़ मत समझिए ये, और सिर्फ ये भी मत समझिए कि सिर्फ ये कोई भगवान का मंदिर बन रहा है। आप ये देखिए कि जो विश्वास है, विश्वास जो चीज़ है उसकी बहुत बड़ी जीत है।
हम्म।
आप देखिए कि जब से मंदिर आंदोलन चला तब से विश्व हिंदू परिषद की कार्यशाला में काम चल रहा था। वहाँ पर कोई अगर हम 15-20 साल पहले की या 10 साल पहले से अगर हम कल्पना करें तो किसी को ये उम्मीद नहीं थी कि मंदिर का, का, का ऐसा दिन भी जल्दी देखने को मिलेगा 2024 में, 22 जनवरी 2024 आएगी और हम वहाँ पर प्राण प्रतिष्ठा देखेंगे।
बिल्कुल।
लेकिन एक विश्वास था कि रोज पत्थर तराशे जाते थे, एक विश्वास था कि वहाँ पर लगातार काम चलता रहा, एक विश्वास था कि जो ये यहाँ मॉडल रखा हुआ है ये मंदिर एक दिन देखने को मिलेगा, और ये विश्वास की एक बहुत बड़ी जीत है।
हम्म।
और वो विश्वास सिर्फ विश्व हिंदू परिषद को नहीं था, वो विश्वास हर राम भक्त को था कि एक दिन मंदिर बनेगा। आप देखिए कि आपने पढ़ा होगा आजकल के अखबारों में जो आजकल खबरें आ रही हैं जब से प्राण प्रतिष्ठा की तारीख आई कि किसी ने विवाह नहीं किया, किसी ने मौन व्रत रख लिया कि जब तक मंदिर नहीं बनेगा, किसी ने कोई और संकल्प ले लिया कि जब मंदिर बनेगा तभी मैं ये करूँगा, तभी मैं वो करूँगा।
हम्म।
तो ये जो संकल्प जब लेते हैं, कोई भी व्यक्ति लेता संकल्प, तो उसको एक अंदर मन में विश्वास भी होता है कि ये संकल्प मेरा सिद्ध होगा, भले समय लगे लेकिन मैं ये काम तब करूँगा।
हम्म।
तो आज उन सबके संकल्पों की सिद्धि हो रही है, तो ये भी विश्वास था मन में।
बिल्कुल।
तो ये विश्वास जन जन का विश्वास था कि मंदिर वहीं बनेगा, मंदिर वहीं बन रहा है। और अच्छी बात यह है कि आप विरोध के जो स्वर हैं ओवैसी जैसे लोगों के, ये एकाध ही स्वर हैं, वरना आप देखिए कि समस्त भारतीय श्री राम का स्वागत कर रहे हैं।
और सभी ने कोर्ट के निर्णय का स्वागत भी किया है, चाहे वो किसी समाज का रहा हो, सभी ने स्वागत किया।
कोर्ट का कोर्ट के निर्णय का स्वागत किया है। और अगर हम अयोध्या की बात करें तो वहाँ का मुसलमान भी इस बात को सराह रहा है कि वहाँ पे मंदिर बन रहा है, वहाँ पर जो विकास हो रहा है उससे उसका भी रोजगार बढ़ रहा है, उसको भी लाभ पहुँच रहा है।
बिल्कुल।
और ये जो वहाँ पर इस समय जितने भी आप सोचिए कि जितने भी वहाँ पर डेवलपमेंट के काम चल रहे हैं, वो भारत की अर्थव्यवस्था को, भारत का जो आध्यात्मिक पर्यटन है उसको भी एक बहुत बड़ा बूस्ट देने वाले हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन सर mamata banerjee सद्भावना रैली उस दिन कर रही हैं, उद्धव ठाकरे नासिक जा रहे हैं, गोदावरी किनारे आरती वगैरह करेंगे, पूजा पाठ करेंगे।
ये
उधर उदयनिधि स्टालिन कह रहे हैं कि हम मंदिर के पक्ष में हैं, लेकिन जहां पे मस्जिद को तोड़ के मंदिर बनाई जा रही है उसके पक्ष में हम नहीं है।
देखिए, अब सब क्या है कि डैमेज कंट्रोल में लग गए हैं और जैसे मैंने कहा कि जन भावनाओं की बेकदरी नहीं की जा सकती, तो जो ज्वार है इस समय राम नाम का, उसका उसकी अनदेखी कोई नेता कर नहीं सकता है।
हम्म। हम्म।
इसलिए अपना स्टैंड भी हम किस तरीके से सही ठहरा दें और जो सनातनी हैं उनकी आस्था को भी चोट ना पहुंचे, इसलिए बीच का रास्ता निकाला जा रहा है।
हम्म।
वरना यही वो नेता हैं जो आ, क्या बोलते हैं, अगर mamata banerjee की बात करिए आपने तो रामनवमी पर आरोप लगे उन पर कि उन्होंने ये कह दिया कि शोभा यात्रा इस मोहल्ले से नहीं निकलेगी क्योंकि ये मोहल्ला मुस्लिमों का है और वहाँ पर
बिल्कुल। बसंत पंचमी मनाने के लिए वहां हाईकोर्ट में जाना पड़ता था।
जी ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। और उदयनिधि की तो हम बात ही क्या करें, वो तो सनातन धर्म को क्या डेंगू मलेरिया पता नहीं क्या क्या वो संज्ञाओं से नवाजते हैं।
हम्म।
और ये जो उद्धव ठाकरे हैं उन्होंने अपना जो हिंदुत्व है उसका वो ठीक है, भगवा तो है, लेकिन पता नहीं वो अंदर से कौन सा रंग उन्होंने ओढ़ लिया है कि उनकी आजकल भाषा ही अलग हो गई है, उनका हिंदुत्व की परिभाषा ही बदल गई है। तो ये सारे के सारे नेता डैमेज कंट्रोल में लगे हुए हैं।
हम्म।
और मुझे लगता है कि बस अब इनके पास वो बीच के रास्ते पर चलने का एक जो विकल्प बचा है, लेकिन बीच का रास्ता सफलता की ओर नहीं ले जाता है, आपको किनारा पकड़ना ही पड़ता है। तो वो या तो आप एक इस विचारधारा पे हो या इस विचारधारा हो, बीच की कोई विचारधारा होती नहीं है। बीच की विचारधारा सिर्फ आपको थोड़े दिन का ही जीवनदान, राजनीतिक जीवनदान दे सकती है।
बिल्कुल। और Rahul Gandhi bharat jodo nyay yatra पे है, असम में है, और कांग्रेस ने जो राम मंदिर में नहीं जाने का निमंत्रण को अस्वीकार किया, उसके बाद से अगर बड़े नेताओं का बयान देखा जाए, ठीक है, चार पांच नेता उसके गए, डुबकी लगाई, पूजा पाठ किया, लेकिन बड़े नेताओं का जो बयान है वो अभी भी ऐसा नहीं लगता है कि राम मंदिर को लेकर कहीं सॉफ्ट कॉर्नर उनके में है, कहीं से ऐसा नहीं लगता। Rahul Gandhi ने तो पूरी तरीके से कहा कि ये इवेंट है, बाद में बयान देकर मैं धर्म को दिखावा नहीं करता हूं मैं, लेकिन ये भी इस देश ने देखा है कि कैसे Rahul Gandhi कुर्ते के ऊपर जनेऊ पहनते हैं, एकमात्र वही राजनेता है वर्तमान दौर में जिनका गोत्र भी पूरे देश को पता है।
जी।
तो आप कैसे देखते हैं?
देखिए, अब वो उन्होंने कहा कि मैं धर्म को धर्म का दिखावा नहीं करता, तो वो उनकी जब वो इससे पहले भारत जोड़ो यात्रा पर थे तब उस समय उनके तपस्वी वाली छवि को क्यों कांग्रेस प्रचारित कर रही थी और ध्यान लगाते हुए या आरती करते हुए या दाढ़ी बढ़े हुए और क्या बोलते चंदन लगाए हुए, इस तरीके की उनकी फ़ोटो प्रसारित की जा रही थी, तो प्रचारित की जा रही थी, तपस्वी बताया जा रहा था, बहुत बड़ा तस्वीर।
हम्म। कश्मीर के कौल ब्राह्मण 2018 के राजस्थान मध्य प्रदेश चुनाव में।
हाँ। हाँ, तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें जब देखिए ये होता है कि आपको जब सही लगता है तब मैं ये कहूँगा और जब मुझे सही नहीं लगता तो मैं वो कहूँगा। ये राजनेताओं की एक चिर परिचित शैली है, उसी का rahul gandhi अनुसरण कर रहे हैं।
हम्म।
और भारत जोड़ो न्याय यात्रा जब वहाँ असम में पहुँची है तो वहाँ पर एक असम यूथ कांग्रेस की एक जो पहले सदस्य रही हैं जिन्होंने जी अंकिता दत्ता, उन्होंने यूथ कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष पर कुछ आरोप लगाए थे, तो उन्होंने कहा कि मुझे तो न्याय दे दो जब आप यहाँ पर आए हो।
अंकिता दत्ता। बिल्कुल।
ऐसे ही अगर हम देखें मिलिंद देवड़ा, वो न्याय यात्रा शुरू होने से ठीक पहले कांग्रेस छोड़ गए, तो उनको भी तो न्याय मिलना चाहिए था। ऐसे बहुत सारे नेता हैं जो कि कांग्रेस में न्याय पाने की प्रतीक्षा में हैं और ऐसे नेताओं का ये भी कहना है कि rahul gandhi से मिलना बहुत मुश्किल काम है। ऐसे नेताओं का ये भी कहना है कि rahul gandhi के इर्द गिर्द जो लोग हैं वही सारे फैसले लेते हैं। तो और जो इंडिया गठबंधन के नेता हैं वो कह रहे हैं कि हमको भी न्याय नहीं मिला, आपने हमारे को इतने समय तक उलझाए रखा। लोग जब विधानसभा चुनाव भी चल रहे थे उस समय तो नीतीश कुमार और कई लोगों ने कहा भी था कि कांग्रेस को चिंता ही नहीं है इंडिया गठबंधन की, सिर्फ खाली गठबंधन बना लिया और काम अपना चुनाव में लगे हुए हैं। नुकसान वहाँ भी हुआ, विधानसभा चुनाव में भी हुआ, सीटों का बंटवारा नहीं हो पा रहा है उसमें भी। देखिए ये नेता की अपरिपक्वता ही है कि दिल्ली में बैठकर जब सीटों के बंटवारा जल्द से जल्द करना चाहिए तो वो असम में यात्रा पर निकले हुए हैं। असम की सरकार कह रही है कि आप यात्रा का जो मार्ग आपको दिया गया है आप उसी पे जाइए, लेकिन वो उस मार्ग के अलावा दूसरे मार्ग का उपयोग कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है एफआईआर होगी। वो उकसा रहे हैं राज्य सरकार को कार्रवाई करने के लिए। अब मैं आपको बता दूं कि सत्यपाल मलिक जो पूर्व राज्यपाल हैं, उनका एक मैंने वीडियो देखा, वो वायरल हुआ कि अगर rahul gandhi को दो तीन लट पड़ जाएं तो वो बड़े नेता बन जाएंगे। तो क्या सत्यपाल मलिक ने जो, जो आइडिया दिया है उस आइडिया पर rahul gandhi आगे बढ़ रहे हैं कि असम पुलिस को उकसा रहे हैं कि असम पुलिस कुछ कार्रवाई करे और वो बड़े नेता बन जाएं।
हम्म।
ये, ये चुनाव के लिए नेता कुछ भी कर सकते हैं चुनाव जीतने के लिए, तो ये राज्य सरकार को सतर्क रहना चाहिए। और rahul gandhi असम में जाकर कह रहे हैं कि असम की सरकार देश की संभवतः सबसे भ्रष्ट सरकार है। कमाल की बात यह है कि ये बयान वो व्यक्ति दे रहा है जो खुद नेशनल हेराल्ड मामले में कथित भ्रष्टाचार के मामले में जमानत पर है। तो ये चीज़ें जो हैं जनता समझती है, जनता जानती है। तो भारत जोड़ो न्याय यात्रा में आपने कहा कि नागालैंड में जाकर कि जो नगा समझौता था वो उसको कराने में मोदी सरकार विफल रही। वो समझौता आप अपने जो वरिष्ठ नेता हैं जरा एक बार आप उनसे पूछिए कि वो जो मुद्दा है, जो समस्या है, क्या वो समस्या इतनी जल्दी सुलझ जाने वाली है? और अगर वो बात कह रहे हैं कि मोदी सरकार इसमें विफल रही, तो आपको पता है कि क्यों विफल रही है या क्या कारण था कि वो समझौता नहीं हो पाया? अगर कोई इस देश में रहकर दूसरे ध्वज की मांग करेगा और कोई ऐसी बात करेगा जो कि भारत के संविधान के विरुद्ध हो, तो क्या वो सरकार मान ले? तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको आपको पता नहीं है। आप अपने ज़रा वरिष्ठों से बातचीत करिए।
अब पूर्वोत्तर में सबसे ज्यादा समझौते इसी सरकार में हुए हैं।
पूर्वोत्तर हाँ, इस इस सरकार में हुए हैं। दूसरा बात यह है कि पूर्वोत्तर में आप वहाँ पे जा रहे हैं, लेकिन आपको ध्यान होना चाहिए कि पूर्वोत्तर में वहाँ पर हिंसा का दौर देखा है, लंबा हिंसा का दौर देखा है कांग्रेस के शासन में। आज शांति है तो तभी आप वहाँ पर घूम भी पा रहे हैं, वरना इतना घूम भी नहीं सकते थे। ये सारी चीज़ें जो बदलाव आया है उसको Rahul Gandhi को स्वीकार करना चाहिए। और ये जो वहाँ पर जाकर पुराने मुद्दों पर बयानबाजी करना बिना किसी जानकारी के हो सकता है इससे वो समस्या और बढ़ जाए, तो इसलिए थोड़ा बहुत संभल कर चलना चाहिए।
बिल्कुल
और ठीक है कि आप अपनी पार्टी का प्रचार करें, लेकिन जो संवेदनशील मुद्दे हैं जरा उन पर बोलने से पहले तैयारी कर लें, उसके बारे में पढ़ लें, जान लें।
बिल्कुल बिल्कुल। आखिर में एक छोटा सवाल सर, क्योंकि आपने इंडिया गठबंधन की बात छेड़ दी इसलिए, फारूक अब्दुल्ला कह रहे हैं कि मतभेद बहुत है, सीट बंटवारा नहीं हुआ तो हम अलग गठबंधन की संभावनाओं पर विचार कर सकते हैं। akhilesh yadav ने कांग्रेस का इंतजार नहीं किया, हालांकि उनकी पार्टी और कांग्रेस के बीच बातचीत चल रही है। उन्होंने ऐलान कर दिया कि हमारा गठबंधन आरएलडी से हो गया है, सीटों को लेकर भी सात आठ सीट की बातचीत चल रही है, अब कितने हैं वो तो कंफर्म वही लोग बताएंगे। तो akhilesh yadav ने यह भी बता दिया कि उत्तर प्रदेश में चलेगी हमारी, आ, हमने आरएलडी से गठबंधन किया, हम ही कांग्रेस से करेंगे।
जी। जी।
बिहार में क्या कुछ हो रहा है आपको भी पता है कि किस तरीके से वहां तो गठबंधन को लेकर ही अलग अलग बातें कही जा रही हैं। mamata banerjee से बंगाल को लेकर कोई बातचीत नहीं हो रही है, जबकि सबसे ज्यादा पेच वहीं फंसे हुए हैं।
जी।
तो सीट शेयरिंग को लेकर स्थितियां क्या दिखाई दे रही हैं?
देखिए, पहले सबसे पहले तो क्या है, इंडिया गठबंधन के जितने भी घटक हैं उन सबका देश को शुक्रिया अदा करना चाहिए। शुक्रिया क्यों अदा करना चाहिए? क्योंकि उन्होंने अभी से दिखा दिया है कि हम तो भैया दबाव की राजनीति करते रहे हैं और दबाव की राजनीति करेंगे।
बिल्कुल।
देश को समझ जाना चाहिए इसी सबसे कि जब सीटों के बंटवारे को लेकर इतना दबाव बना सकते हैं सहयोगी दल, तो अगर ये सत्ता में गठबंधन आ गया तो किसी भी फैसले को करने के लिए जो मुखिया होगा सरकार का, उसको क्या चुनौतियां सामने आएंगी और ये सारे के सारे कैसे मिलकर प्रेशर बनाएंगे अपने अपने स्वार्थों को सिद्ध करने के लिए।
हम्म
तो इन सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि देश की आंखें खोलने के लिए जो बात प्रधानमंत्री कह रहे थे कि ये महाभ्रष्टाचारियों का सम्मेलन है या ये लुटेरों की जमात है या या घमंडिया गठबंधन है, तो वो शायद एक राजनीतिक बयान हो सकता था, लेकिन इन दलों ने मिलकर ही देश की आंखें खोल दी हैं इस तरीके का प्रेशर बना के कि अभी शुरुआत में ही है।
घमंडिया है।
देखिए, अभी कोई ये चुनाव में नहीं गए हैं, सत्ता नहीं मिली है, तब ये हाल है, तो आप सोचिए कि सत्ता मिल जाएगी तो क्या होगा। तो बहुत बहुत आभार इन सभी <laughs> गठबंधन के दलों का।
खैर, भक्तिमय माहौल है और हम ज़्यादा समय नहीं लेंगे, आपको भी ये मौका देंगे कि आप भी रामधुन में एक मग्न हो जाइए। तो फिलहाल आज के Chai Par Sameeksha कार्यक्रम में इतना ही। अगले सप्ताह आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक मुझे यानी अंकित सिंह और Prabhasakshi के संपादक नीरज कुमार दुबे को दीजिए इजाजत। जय श्री राम।
जय श्री राम।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।